आउनलाइन दोखा दड़ी के मामले में राजस्थान निवाशी एक आरोपी गिरिपतार पूछताच के लिए चैर दिन के पुलिस रिमांड पर लिया गया थाना साइबर क्राइन की एक टीम दोवारा एक आरोपी को दोखा दड़ी के मामले में गरिपतार करने में कामियाबी आशिल की गई है ठाना प्रबंदक 37 कुमार ने मामले की जानकारी देते हुए बताया कि दोखा दड़ी के मामले में एक आरोपी को गरिपतार किया गया है उन्होंने बताया कि एक महिला ने सकायच देते हुए बताया था कि उसने गूगल पर पार्टो इमजाब के लिए सर्च किया था उसके बाद गूगल की अमेजन प्रो नाम की साइट ओपन हो गई जिस पर कलिक करते ही वाटस अप पर हेलो का मैसेज आया उन्होंने उसे गर के काम गर पे काम करके हर रोज आठ हजार रुपे तक कमाने का लालच दिया पर लोबन में आकर उसके उसने दिया गए अकाउंट में 17 ट्रेंजेक्शन करके 4,99,800 रुपे भेज दिये उन्होंने उसके साथ दोखाज़ड़ी की सिकायत पर करवाई करते हुए आरोपियों के खिलाब साइबर क्राइम थाने में आपरादिक मामला दर्ज किया गया आरोपि की पहचान मनीश निवाशी उदेपुराजस्तान के तोर पर की गई आरोपि में पुष्टाज में सरियंतर के तहट जासा देकर ओनलाइन ठगी के मामले के संबंद में खुलासा किया आरोपि के खिलाब कारवाई करते हुए उस्यादालत जजज़र में पेश किया आरोपि को पुष्टाज के लिए चार दिन के पुरिस रिमांड पर लिया गया है मामले की जास परताल की कारवाई जारी है